क्या INNOVA और क्या Ertiga, सबको चुनौती देती नजर आ रही है ये 7-सीटर फैमिली कार। मिलते हैं एडवांस फीचर्स। Kia Carens को कंपनी ने 15 फरवरी 2022 को पहली बार इंडियन मार्केट में लॉन्च किया था। कंपनी ने इस कार के साथ बाजार में Maruti Ertiga और Toyota Innova के बीच उस प्राइस गैप को टार्गेट किया था जिसमें कोई दूसरी कार मौजूद नहीं थी। भारतीय बाजार में बड़ी साइज और ज़्यादा सीटिंग कैपेसिटी वाली कारों का चलन हमेशा से रहा है। ऐसी कारें जिसमें पूरी फैमिली और फ्रेंड्स एक साथ सफ़र का मजा ले सकें, इस मामले में एमपीवी कारों को सबसे मुफीद माना जाता है। एमपीवी सेगमेंट में लंबे समय से Toyota INNOVA या फिर मारुति सुजुकी Ertiga ही दबदबा रहा है, लेकिन हाल ही में बाजार में एंट्री करने वाली एक एमपीवी ने इन दोनों कारों को चुनौती दे दी है। हम बात कर रहे हैं Kia Carens की। आकर्षक लुक, दमदार इंजन और एक से बढ़कर एक एडवांस फीचर्स से लैस इस कार ने बीते अप्रैल महीने में बिक्री के मामले में Maruti Ertiga और Toyota Innova दोनों को पीछे छोड़ दिया है। हालांकि ऐसा पहली बार नहीं है, इससे पहले भी फरवरी महीने में Kia Carens बिक्री में Maruti Ertiga के काफ़ी करीब पहुंच गई थी। क्या कहते हैं बिक्री के आंकड़े? ताज़ा रिपोर्ट पर गौर करें तो बीते अप्रैल महीने में Kia Carens के कुल 6107 यूनिट्स की बिक्री हुई है, जो कि पिछले साल के इसी महीने में पाँच हज़ार सात सौ चौवन यूनिट्स थी। दूसरी ओर इस महीने के दौरान Ertiga के कुल 5532 यूनिट्स की बिक्री हुई है, जो कि पिछले साल के अप्रैल महीने में चौदह हज़ार आठ सौ नवासी यूनिट्स थी। वहीं सेगमेंट में एक अलग ही मुकाम पर रहने वाली INNOVA के कुल चार हज़ार आठ सौ सैंतीस यूनिट्स बेचे गए हैं। सेल्स रिपोर्ट इस बात की गवाह है कि Maruti Ertiga की बिक्री तेजी से कम हुई है। साल दर साल मासिक बिक्री में Ertiga ने तिरसठ प्रतिशत की गिरावट दर्ज की है, जबकि मामूली अंतर के साथ ही लेकिन Kia Carens ने छह प्रतिशत की बढ़ोतरी दर्ज की है। क्या कहते हैं बिक्री के आंकड़े? ताज़ा रिपोर्ट पर गौर करें तो बीते अप्रैल महीने में Kia Carens के कुल 6107 यूनिट्स की बिक्री हुई है, जो कि पिछले साल के इसी महीने में पाँच हज़ार सात सौ चौवन यूनिट्स थी। दूसरी ओर इस महीने के दौरान Ertiga के कुल 5532 यूनिट्स की बिक्री हुई है, जो कि पिछले साल के अप्रैल महीने में चौदह हज़ार आठ सौ नवासी यूनिट्स थी। वहीं सेगमेंट में एक अलग ही मुकाम पर रहने वाली INNOVA के कुल चार हज़ार आठ सौ सैंतीस यूनिट्स बेचे गए हैं। सेल्स रिपोर्ट इस बात की गवाह है कि Maruti Ertiga की बिक्री तेजी से कम हुई है। साल दर साल मासिक बिक्री में Ertiga ने तिरसठ प्रतिशत की गिरावट दर्ज की है, जबकि मामूली अंतर के साथ ही लेकिन Kia Carens ने छह प्रतिशत की बढ़ोतरी दर्ज की है। लोगों को क्यों पसंद आ रही है ये कार? Kia India ने एक बेहतर प्लानिंग के साथ Carens को बाजार में उतारा था। 15 फरवरी 2022 को कंपनी ने इस कार को महज आठ दशमलव नौ नौ लाख रुपए की शुरुआती कीमत में पेश किया था। दो अलग अलग सीटिंग कॉन्फ़िगरेशन और एमपीवी स्टाइल में एसयूवी का स्टांस इस कार को बाकियों से अलग कर रहा था।
दिलचस्प बात यह थी कि कंपनी ने बाजार में Maruti Ertiga और Toyota INNOVA के बीच उस प्राइस गैप को टार्गेट किया था, जिसमें कोई दूसरी कार मौजूद नहीं थी। बतौर एमपीवी जिसमें साइज और स्पेस ज़्यादा मायने रखता है तो Kia Carens कीमत के मामले में INNOVA जैसी महँगी तो नहीं थी, लेकिन Ertiga के मुकाबले साइज में बड़ी है। इतना ही नहीं, इस कार का व्हील बेस तो INNOVA से भी ज़्यादा है। Kia Carens में कंपनी ने प्राइस सेगमेंट के लिहाज से बेहतर और एडवांस फीचर्स को शामिल किया और कंपनी का कहना है कि इस कार को इस तरह से डिज़ाइन किया गया है कि ये एमपीवी स्टाइल में एक एसयूवी प्रेमियों की भी ज़रूरतों को पूरा करती है। लगातार बढ़ रही है demand. South Korean company Kia ने भारतीय बाजार में अपनी पहली कार के तौर पर सेल्टोस को साल 2019 में लॉन्च किया था, जिसके अपडेटेड मॉडल का इंतजार है। दूसरी ओर कंपनी के पोर्टफोलियो में सोनेट, कार्निवा और कारेंस जैसे मॉडल शामिल हैं। कारेंस ने कंपनी के सेल्स को बेहतर करने में अहम भूमिका निभाई है। जैसा कि इस कार को साल 2022 में लॉन्च किया गया, उस दौरान वित्तीय वर्ष माइनस बाईस में कंपनी ने इस कार के कुल बारह हज़ार छह सौ बानवे यूनिट्स की बिक्री की थी, जबकि वित्त वर्ष माइनस तेईस में ये आंकड़ा सत्तावन हज़ार नौ सौ चौंसठ यूनिट्स रहा। यानी कि लॉन्च होने के बाद जनवरी 2023 तक इस एमपीवी के सत्तर हज़ार से ज़्यादा यूनिट्स की बिक्री की जा चुकी है। Kia Carens में क्या है खास? Kia Carens को कंपनी ने कई एडवांस फीचर्स के साथ अब बेहतर सीटिंग कैपेसिटी में पेश किया है। इसके अलावा अपने प्राइस सेगमेंट में ग्राहक इस एमपीवी को खूब पसंद भी कर रहे हैं। एसयूवी कार की स्टाइलिंग और एमपीवी जैसा कंफर्ट दोनों ही इस कार में मिलता है। कुल पांच variants premium, prestige, prestige plus, luxury और लग्जरी प्लस में आने वाली ये कार छः सीटर और सात सीटर दोनों लेआउट में उपलब्ध है। लॉन्च होने के बाद इस कार की कीमत बढ़ गई है। इसकी कीमत दस दशमलव चार पाँच लाख रुपए से लेकर अठारह दशमलव नौ पाँच लाख रुपए के बीच है। दो पेट्रोल इंजन और एक डीजल इंजन के साथ आने वाले इस कार में एक दशमलव पाँच लीटर पेट्रोल, 115 पीएस की पावर और 144 newton metre torque, 1.4 litre turbo petrol, 140 PS की पावर और 242 न्यूटन मीटर का टॉर्क और 1.5 लीटर डीजल इंजन दिया गया है। ये इंजन छह स्पीड मैनुअल, सात speed dual clutch transmission DCT automatic से जोड़ा गया है। इस कार में आपको 216 लीटर का बूट स्पेस मिलता है, जिसमें आप अपने ज़रूरत के लगेज रख सकते हैं। मिलते हैं ये खास फीचर्स। Kia Carens में कंपनी ने वायरलेस एंड्रॉयड ऑटो और एप्पल कारप्ले के साथ दस दशमलव दो पाँच inch touch screen infotainment system, एक digital instrument cluster, cruise control और electric one touch folding second row सीटें, चौंसठ रंगों में ambient lighting, ventilated front seats और सिंगल पेन सनरूफ दिया गया है। Dual tone crystal cut alloy wheel इस एमपीवी के साइड प्रोफाइल को बेहतर बनाते हैं। इसके दूसरी पंक्ति में टम्बल डाउन सीट दिया गया है, जिससे आप महज एक बटन से दूसरे पंक्ति की सीट को फोल्ड कर सकते हैं।
सेफ्टी के इंतजाम। कंपनी ने इस कार की सेफ्टी पर भी विशेष ध्यान दिया है। इस एमपीवी में छह एयरबैग को बतौर स्टैंडर्ड दिया जा रहा है, जो कि हर वेरिएंट में मिलेगा। इसके अलावा electronic brake force distribution EBD के साथ anti lock braking system ABS, all wheel disc brakes, tyre pressure monitoring system TPMS, rear parking sensor, सभी वेरिएंट में vehicle stability management VSM, downhill brake control DBC, electronic stability control ESC जैसे फीचर्स मिलते हैं। वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और सब्सक्राइब जरूर करें।